आज हम अपना चैप्टर नंबर सेकेंड बेटा हैल्थ हो डिजीज स्वास्थी और रोग इसको रिविजिन करते हैं इसका तो हैल्थ हैल्थ हैंड डिजीज फूर्ड फूर्ड प्रोवाइड एस दे न्यूटेंट्स विच और रेक्वाइड बाई और बोडी भोजन हमें क् हो सक तक्वा देते हैं तो हमारी शरीर के लिए ज्यरूरी होता है वर एनरजी उड़्जा के लिए ग रोटेक्षण गोथ की लिए और प्रोटेक्षण अगेंस्त डिजिजर भोसे लड़ने के लिए या रोगोसे सु्छत रहने के लिए और बोडी रैक्वाय्ट्रेट्स, fats protein which means minerals for our proper growth these nutrients should be in proper amount in our diet the diet with all the required nutrients in proper amount is called balanced diet वो डिए जिसमें सारे जो नुट्रेंट्स है वो प्रोपर अमांट में उचित मात्रा में हम उनको बालंस डाइट बोलेंगी दिस्टाइट इसफार डिफ्रेंटन फॉर्ट्ट टीजों वोर डिफ्रेंटन फॉर्ट्रेंट भी आलाग अलाग पूती है वो हो रहत है नेन फीमेल तेक़ डिफ्रेंट आप्स निर्ट अकोर्डिंग तो दियर फंक्शन्स और बोडीबिल्स कर्भो हैट्रेड कॉर्टिविटिर प्रोटिटिग में आते और क्राइट्र मिरेट चर्प ऑंड़ कोजा देते और कला हो человека है ब्रेट हो गए झाल में आते हैं। फैट प्रोवाइड एस मोर एनर्जी देन कार्भोहेट्रेट के बज़ा ज्यादा अनर्जी हमें देता है बट सुड भी कंजूम्ड इन लेजर क्वेंटिटी एस दिया देनोट गुड फोर अवर है लेकिन इसे कम एनर्जी हम कंजूम कर पाते हैं क्योंकि यह क्या है हमारी ह अधिक मात्रा में लिया जाए ता वैरिया सोर्स फैट्स आर नाट्स बेटा घी ओल अट्सेक्रा प्रोटीन प्रोटीन है फिन ग्रोथ ओवर बोडी एंड और अलसो रेपेर तो वियर्ण वन मिनुट प्रोटीन हेल्पिंग ग्रोथ ओवर बोडी एंड और अलसो रिपेर दा रिपेर दबिया एंड टिया ओफ ओवर बोडी टिशू इस हमारी जो सरीट की चूट फूट है उसकी मरूम्मत करती है प्रोटीन जा सोर्स प्रोटीन आर पल्सल्स मेट फिश व्यावीन पी मिल्क ग्रोविंग की एड्स रेक्वाइर मोर प्रोटीन देन एन अडल्ट एक जो शोटा बच्चा होता है उसको ज्यादा जरूरत होती है पजाएक एक अडल्ट के विट्मिंस और मिनरल्स ये क्या करते हैं पिछह में देखर है आप प्रोटेक्टिव होते हैं विट्मिंस कीप एक जब एक अपिध एक ही अपिट अपिटो एंगी और एक जिस की एक पर जाहम है अपीज तेखर हैं अभीज चिप्रोटेश है और में घजा लवादेट और में आव लादाव ऑता हैं एक त्रूटेट और विटल्ट स्वार्टिंस और प्रोटेश और भूज पक विए इनफ रफेस टूगेट आइड़ अनडरी और श्या ठीडड फूड आर्फेस किया होता है जो यह क्या करता है हमारी अडरी बबहर है लिएजेशन में हैलप करता है ना कि कुई हमेंग्ड जो नहीं करता है जैसे सलैडे ठेआड या जो खते आब हो और जो फाइब स्वोट होते हैं आब वाटर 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 । बोडी विशुट ड्रींख टू फॉर फॉर लिटर्स ओ वाटर डेली फॉर दे प्रोपर फंक्शनिंग ओफ और वाटर एस एटी परसेंट ओफ पर बोडी वेट इस वाटर ओल बोडी यक्शं आप इतना ही करेंगे जैसे त्री टाइब के जो आपने देखे नुट्रेंट्स देखे बैलन्स डायर देखे रफेस, वीटामिन्स, मिनरल्स ये सब डिजीज देखते हम कल ठीक है डिजीज में जैसे देखो एक मिनट डिजीज इस पर्टिक्युलर अबनॉर्मल कंडिशन्स a disorder of structural functions that affect a part of part or the whole of an organism it affects the normal functioning of our body some diseases are caused due to improper functioning of the body parts like अर्थराइटीज, डियाबिटीज एंट सम डियूजिज अकर डियू टु दा लैक और पर्टिकुलर न्यूट्रेंट्स इंडा बोडी दे और कॉल्ड डिफिसेंसी डिजीज किसी भी जो मिनराल से विटामीन से उसकी कमी से हो जाती है उनको बोलते हैं डिफिसेंसी कंहुन काने केमी कि ओए जो एक दूसरे पर्सेंट और क्तरंक्रण नौन कंहुंन के लिफिन को अंवे टेटिजीजा कल आज के लिए इतना ही यह आप इसके अक्षरसाइज करोगे और इसके जो किर संथ हैं उनमेंसरफ दोटेक्रके साथ लूजिरों करें LOUबू के होकि झाल